नमस्कार दोस्तों, my channel Dc Education में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से maths में आज का टॉपिक है Profit and Loss. इसमें दोस्तों आज कॉन्सेप्ट होगा constant, constant product ratio, constant product ratio यानी सीपीआर। इस कॉन्सेप्ट से दोस्तों आपकी Profit Loss में बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और चुटकियों में, सेकेंडों में आंसर आएगा। दोस्तों आज का मोटिवेशन कोड है, सपने देखने वालों के लिए रात छोटी पड़ जाती है, जबकि सपना पूरा करने वालों के लिए दिन छोटा पड़ जाता है। दोस्तों इसके साथ आगाज करते हैं। इसको समझिए दोस्तों, सीपीआर कॉन्सेप्ट प्रोडक्ट रेशियो क्या है। जैसे, जैसे speed into time is equal to होता है डिस्टेंस, is equal to होता है distance. Suppose that 50 kilometre per hour से कोई ट्रेन या बस या रेलगाड़ी चल रही है तो उसको कितने घंटे लगेंगे? मान लिया छः घंटे, छः घंटे ट्रेवल किया तो 300 किलोमीटर डिस्टेंस कर-, कवर की। अगर हम स्पीड को बढ़ा दें, स्पीड को बढ़ा दें, स्पीड को बढ़ा दें यानी 50 से 60 कर दें, सिस-, 50 से 60 कर दें तो टाइम कम लगेगा। यानी कहने का मतलब है हमने स्पीड को बढ़ाया तो टाइम कम लगा, स्पीड को बढ़ाया टाइम कम लगा। और अगर स्पीड को कम कर दें यानी 60 से 50 अगर कर दें तो टाइम 6 घंटे लगता है। तो दोस्तों कहने का तात्पर्य है यानी ऐसा यानी कांस्टेंट हो, यानी time into distance, time into speed बराबर डिस्टेंस है। अगर इस पे डिपेंड करता है तो दोस्तों जब कोई चीज़ अगर बढ़ेगी तो दूसरी, दूसरा क्या होगा, डिक्रीज होगा। कोई इंक्रीज होगा तो डिक्रीज करना पड़ेगा, तभी कांस्टेंट रह सकता है। दोस्तों इसके लिए एक कॉन्सेप्ट है यानी इंक्रीज, बढ़ने वाली वैल्यू इंक्रीज, और दूसरा है डिक्रीज, डिक्रीज यानी घटने वाली वैल्यू, एक इंक्रीज और दूसरा डिक्रीज, यानी fraction value x upon y, x upon y ये बढ़ने वाली वैल्यू है। और दोस्तों यक्स Upon x plus y, x plus y, ये घटने वाली वैल्यू है। ये कौन सी है दोस्तों, घटने वाली वैल्यू। माना one upon one, one upon one यानी यक्स वन है, वाई भी वन है, तो घटने वाली वैल्यू हो जाएगी यक्स वन है, यक्स वन है और इसमें वन हर में यानी यक वाई में, वाई में वन जुड़ जाएगा तो टू हो जाएगा, टू हो जाएगा तो यानी अगर इंटू हंड्रेड कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, फिफ्टी, फिफ्टी प्रतिशत। ये सौ प्रतिशत की वैल्यू है और ये फिफ्टी प्रतिशत की वैल्यू है। क्या हो जाता है दोस्तों, घट जाता है। अगर सपोज डैट यानी बढ़ने वाली वैल्यू एक बटे दो यानी यक्स वाई एक बटे दो यानी फिफ्टी प्रतिशत है, तो यानी घटने वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, x upon x plus y होगा, तो ये हो जाएगा दोस्तों यानी एक, एक बटे तीन हो जाएगा और एक बटे तीन, एक बटे तीन गुणे सौ करेंगे तो कितना प्रतिशत आ जाएगा, ये आ जाएगा दोस्तों तैंतीस पॉइंट थ्री थ्री प्रतिशत। अगला है, अब यही वैल्यू थ्री यानी बढ़ने वाली वैल्यू मान लिया one, one upon three into hundred करेंगे तो यानी बढ़ने वाली वैल्यू है तैंतीस पॉइंट तैंतीस प्रतिशत, प्रतिशत ये बढ़ने वाली वैल्यू, तो इसकी घटने वाली वैल्यू हो जाएगी यानी वन जुड़ जाएगा तो ये हो जाएगा वन अपान फोर इंटू सौ करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों ट्वेंटी फाइव प्रतिशत, ट्वेंटी फाइव प्रतिशत। इसी प्रकार अगर हम वन अपान फोर को, ये बढ़ने वाली वैल्यू है तो यानी ट्वेंटी फाइव प्रतिशत, तो ये घटने वाली वैल्यू हो जाएगी यानी वन जुड़ जाएगा तो कितना हो जाएगा one upon five, one upon five into सौ करेंगे तो ये कितना हो जाएगा वन अपान फाइव यानी ट्वेंटी प्रतिशत, यानी घटने वाली वैल्यू हो जाएगी ट्वेंटी प्रतिशत। इसी प्रकार से दोस्तों जब हम वन अपान फाइव इंटू सौ यानी ट्वेंटी प्रतिशत, ट्वेंटी प्रतिशत या बढ़ने वाली वैल्यू है तो ये दोस्तों क्या हो जाएगा, ये यक्स है और ये वाई है, तो ये, ये x upon x plus y, तो ये हो जाएगा दोस्तों वन अपान सिक्स हो जाएगा। One upon six into hundred करेंगे तो ये बन जाएगा सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत, यानी ये घटने वाली वैल्यू, ये बढ़ने वाली वैल्यू। तो दोस्तों ये कॉन्सेप्ट याद रखना, यानी ये घटने वाली और बढ़ने वाली, इससे बड़े-बड़े से सवाल सेकंडों में आंसर आ जाते हैं। आप कुछ इसी से रिलेटेड ये टेबल देखते हैं दोस्तों, इस टेबल को याद रख कर लीजिए, यानी वन अपान वन ये यक्स ये है दोस्तों, यानी ये है यक्स और ये वाई, ये वाई, ये है वाई, ये है वाई और ये है दोस्तों घटने वाली value x upon x plus y, ये घटने वाली वैल्यू है और ये है दोस्तों बढ़ने वाली वैल्यू। वन अपान वन यानी हंड्रेड प्रतिशत, तो ये वन वन इसमें जुड़ गया तो ये वन अपान टू बन गया, तो ये fifty percent, one upon fifty percent, one upon two यानी फिफ्टी प्रतिशत, तो वन अपान थ्री क्या हो जाएगा, वन जुड़ जाएगा तो थ्री हो जाएगा, यानी तैंतीस पॉइंट तैंतीस, एक बटे तैंतीस बराबर होता है तैंतीस पॉइंट तैंतीस, तो एक जुड़ गया तो एक बटे चार बन गए, तो इसकी प्रतिशत बन गया पच्चीस प्रतिशत। एक बटे चार का पच्चीस प्रतिशत यानी बढ़ने वाली वैल्यू है तो घटने वाली हो जाएगी दोस्तों एक बटे पाँच यानी बीस प्रतिशत। एक बटे बीस, एक बटे पाँच यानी बीस प्रतिशत बढ़ने वाली वैल्यू अगर है तो घटने वाली वन अपान सिक्स यानी सोलह पॉइंट छः छः प्रतिशत हो जाएगी। अगर बढ़ने वाली वैल्यू एक बटे छः यानी सोलह पॉइंट छः छः प्रतिशत है तो घटने वाली हो जाएगी, एक जुड़ जाएगा एक बटे सात हो जाएगा, एक बटे सात यानी चौबीस चौदह पॉइंट अट्ठाईस प्रतिशत। अगर बढ़ने वाली वैल्यू बढ़ने वाली वैल्यू एक बटे सात यानी चौदह पॉइंट अट्ठाईस प्रतिशत है तो घटने वाली वन अपान एट यानी बारह दशमलव पाँच प्रतिशत हो जाएगी, twelve point five. One upon eight यानी बढ़ने वाली वैल्यू है तो एक जुड़ जाएगा वन अपान नाइन हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों इलेवन पॉइंट इलेवन प्रतिशत। वन अपान नाइन बराबर इलेवन पॉइंट इलेवन है तो घटने वाली वैल्यू हो जाएगी टेन प्रतिशत। घटने वाली क्या हो जाएगी दोस्तों, टेन प्रतिशत। अगर वन अपान टेन घटने वाली है तो बढ़ने वाली वैल्यू है तो घटने वाली हो जाएगी वन अपान इलेवन यानी नाइन पॉइंट जीरो नाइन प्रतिशत। अगली स्लाइड है दोस्तों, अगली स्लाइड है यानी वन अपान इलेवन बढ़ने वाली वैल्यू है, बढ़ने वाली वैल्यू है तो नाइन पॉइंट जीरो नाइन प्रतिशत हो गया, तो ये हो गया दोस्तों x upon x plus y यानी घटने वाली वैल्यू, तो ये वन अपान ट्वेल्व होगा, one upon twelve eight point three three प्रतिशत। अगर ये दोस्तों बढ़ने वाली वैल्यू लेते हैं एट पॉइंट थ्री थ्री प्रतिशत, तो ये घटने वाली वैल्यू वन जुड़ जाएगा तो वन अपान थर्टीन थर्टीन हो जाएगा तो यानी सेवन पॉइंट सेवन प्रतिशत। वन अपान थर्टीन अगर बढ़ने वाली वैल्यू है तो ये सेवन पॉइंट सेवन तो वन अपान फोर्टीन बन जाएगा, इसकी प्रतिशत हो जाएगा सेवन पॉइंट फोर्टीन प्रतिशत। ये घटने वाली वैल्यू है, कौन सी है दोस्तों, घटने वाली। वन अपान फोर्टीन अगर बढ़ने वाली है सेवन पॉइंट फोर्टीन प्रतिशत तो वन अपान फिफ्टीन बन जाएगा, वन अपान फिफ्टीन की होती है six point two upon three प्रतिशत।
और वन अपान फिफ्टीन अगर बढ़ने वाली है सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स प्रतिशत, तो वन अपान सोलह यानी छः पॉइंट टू फाइव प्रतिशत ये घटने वाली वैल्यू हो जाएगी। इसी प्रकार से कुछ और है दोस्तों, जैसे वन अपान वन अपान सोलह यानी सिक्स पॉइंट टू फाइव प्रतिशत, तो ये बन जाएगी वन अपान सत्रह यानी फाइव पॉइंट एट एट प्रतिशत। वन अपान सत्रह फाइव पॉइंट एट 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 प्रतिशत है तो वन अपान एटीन बन जाएगा दोस्तों फाइव पॉइंट एट एट प्रतिशत। इन वैल्यूओं को याद रख लीजिए, आपके हर सवाल में ये सवाल को बहुत उपयोगी है। वन अपान एटीन, वन अपान एटीन यानी फाइव पॉइंट फाइव फाइव प्रतिशत, तो इसकी घटने वाली वैल्यू दोस्तों हो जाएगी वन अपान नाइनटीन यानी फाइव पॉइंट टू फाइव प्रतिशत। वन अपान नाइनटीन दोस्तों two five point two five two प्रतिशत, तो वन अपान ट्वेंटी यानी फाइव प्रतिशत। नेक्स्ट लास्ट स्लाइड है दोस्तों, इसमें कुछ है, ये एक तरफ है इंक्रीज, एक तरफ है decrease value. Two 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 बटे फाइव, ये है यक्स, ये है वाई दोस्तों, तो इसकी घटने वाली वैल्यू क्या बन जाएगी, यानी x upon x plus y, यानी ये दो है तो ये इधर बन जाएगा दो बटे सात, तो दो बटे पाँच है दोस्तों, सौ से काटेंगे, सौ से मल्टीप्लाई करेंगे यानी चालीस प्रतिशत आ जाएगी, तो ये दो बटे सात बन जाएगा यानी अट्ठाईस पॉइंट छप्पन प्रतिशत, अट्ठाईस पॉइंट छप्पन प्रतिशत। इसी प्रकार तीन बटे पाँच की है दोस्तों, एक बटे पाँच की बीस होती है तो तीन बटे पाँच की साठ हो जाएगी। तीन बटे आठ यानी एक बटे आठ की बारह होती है तो तीन बटे आठ यानी तीन से बारह तीन छत्तीस और डेढ़ यानी सैंतीस दशमलव पाँच हो जाएगा। चार बटे पाँच यानी अस्सी होता है तो चार बटे नौ चौवालीस, चौवालीस दशमलव चौवालीस चौवालीस हो जाएगा। ये घटने वाली ये बढ़ने वाली। अगर दो बटे पाँच यानी बढ़ने वाली है, दो बटे तीन बढ़ने वाली है तो घटने वाली दो बटे पाँच हो जाएगी क्योंकि जो तो टू इसमें ऐड हो जाएगा, चालीस प्रतिशत हो जाएगा। तो तीन बटे चार यानी पचहत्तर है तो तीन बटे तीन बटे सात हो जाएगा बयालीस पॉइंट बयालीस पॉइंट एट फोर परसेंट। तीन बटे बीस पंद्रह परसेंट है तो तीन बटे तीन बटे तेईस यानी तीन दस तेईस तेरह दशमलव जीरो चार प्रतिशत। तीन बटे चार बढ़ने वाली वैल्यू है तीस तो तीन बटे तेरह हो जाएगा तो ये तेईस दशमलव एक प्रतिशत। सात बटे बीस पैंतीस प्रतिशत है तो सात बटे सत्ताईस यानी पैंतीस पच्चीस दशमलव नौ प्रतिशत। सात बटे दस सत्तर प्रतिशत है तो सात बटे सत्रह इंटू दस करोगे तो सात सौ को काट दोगे तो ये सात सौ बटे सत्रह, सात सौ बटे सत्रह, सत्रह चको अड़सठ चार और दो बीस हो गया, सत्रह एकन सत्रह दशमलव तीन बचा, सत्रह एकन सत्रह तेरह बचे, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस यानी इकतालीस दशमलव सत्रह प्रतिशत आ जाएगा। इनको दोस्तों रट लीजिए। अब चलते हैं सवाल पे यानी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट।
सवाल बनाइए दोस्तों। ये कह रहा है एक फेस वाश, एक फेस वाश का अंकित मूल्य यानी मार्क प्राइस, मार्क प्राइस यानी अंकित मूल्य, यानी मार्क प्राइस कितना है? मार्क प्राइस है दोस्तों तीन सौ, तीन सौ साठ। मार्क प्राइस कितना है? तीन सौ साठ। मार्क प्राइस, मार्क प्राइस बराबर है तीन सौ साठ। अब कह रहा है दोस्तों उस पर विक्रय मूल्य का, विक्रय मूल्य का ट्वेंटी प्रतिशत डिस्काउंट दिया जाता है। कितना डिस्काउंट दिया जाता है? ट्वेंटी प्रतिशत डिस्काउंट दिया जाता है। तो उसका विक्रय मूल्य क्या होगा? उसका विक्रय मूल्य क्या होगा? तो दोस्तों यानी डिस्काउंट बीस परसेंट डिस्काउंट दिया जाता है, तो बीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या बनेगी? एक बटे पाँच, एक बटे पाँच। ये दोस्तों बढ़ने वाली वैल्यू है, बढ़ने वाली वैल्यू है। तो अब इसकी घटने वाली वैल्यू क्या हो जाएगी? एक बटे छः हो जाएगी, एक बटे छः। और मार्क प्राइस कितना है? मार्क प्राइस है दोस्तों तीन सौ साठ। तीन सौ साठ इंटू एक बटे छः करेंगे तो छचन छत्तीस यानी साठ रुपये। अब साठ रुपये का डिस्काउंट है, साठ रुपये का डिस्काउंट है तो तीन सौ साठ से तीन सौ साठ से साठ लेस कर देंगे तो कितना आ जाएगा? तीन सौ, तीन सौ रुपये यानी आंसर नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बनाइए, वीडियो को पॉज करें। कह रहा है कि किसी पुस्तक विक्रेता का लाभ प्रतिशत कितना है होगा यदि उसने पुस्तक को अंकित मूल्य पर बेचा जिसको उसने 25% छूट पर खरीदा था। मान लिया मार्क प्राइस कितना है? मार्क प्राइस है दोस्तों सौ रुपये। मान लिया मार्क प्राइस कितना है? सौ रुपये। और इस पर इसने 25% का डिस्काउंट कितना? 25% का डिस्काउंट यानी एसपी कितना बन गया? यानी एसपी बन गया दोस्तों पचहत्तर, एसपी बन गया पचहत्तर, ए सीपी सॉरी सीपी बन गया पचहत्तर, यानी पचहत्तर रुपये का इसने खरीदा और बेचा कितने का? एसपी यानी बेचा इसने सौ रुपये पर, यानी मार्क प्राइस पर ही बेच दिया। तो इसका लाभ प्रतिशत क्या होगा? लाभ प्रतिशत निकालते हैं दोस्तों, लाभ प्रतिशत निकालते हैं यानी पच्चीस रुपये का लाभ हुआ, पच्चीस रुपये का लाभ हुआ कितने? पचहत्तर रुपये पर। कितने पर लाभ हुआ? पचहत्तर रुपये पर। तो इसका प्रतिशत निकाल लेते हैं यानी इंटू सौ कर लेते हैं। पच्चीस तिया पचहत्तर और तीन से काट देंगे तो ये तैंतीस सही एक बटे तीन या तैंतीस पॉइंट तैंतीस प्रतिशत। आंसर नंबर डी आ जाएगा, आंसर नंबर डी आ जाएगा। और दूसरे तरीके से देखते हैं दोस्तों, दूसरे तरीके से देखते हैं कि अंकित मूल्य पर जिसको उसने 25% छूट पर बेचा, 25% छूट पर बेचा, 25 की परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू बनेगी एक बटे चार, एक बटे चार, तो यानी ये बढ़ने वाली वैल्यू है, ये बढ़ने वाली वैल्यू है, तो इसकी घटने वाली वैल्यू क्या होगी, घटने वाली वैल्यू होगी दोस्तों एक बटे तीन, एक बटे तीन इंटू सौ करेंगे इससे भी आ जाएगा, यानी तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बनाइए, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है किसी पुस्तक विक्रेता का लाभ प्रतिशत कितना होगा यदि उसने पुस्तक को अंकित मूल्य, अंकित मूल्य पर बेचा जिसको उसने 25% छूट पर खरीदा। ये क्वेश्चन रिपीट है दोस्तों, इसमें भी तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत होगा। अगला क्वेश्चन बनाइए। अगला क्वेश्चन है, कह रहा एक व्यापारी क्रय मूल्य पर लाभ प्रतिशत ज्ञात करता है, क्रय मूल्य पर लाभ प्रतिशत ज्ञात करता है और दूसरा विक्रय मूल्य पर, दूसरा किस पे, एसपी पे कैलकुलेट करता है, एक सीपी पे कैलकुलेट करता है। जब उसका विक्रय मूल्य समान है और उसके वास्तविक लाभ का अंतर, वास्तविक लाभ का अंतर पचासी प्रतिशत है, यानी दोनों के लाभों का अंतर पचासी प्रतिशत है और दोनों को बीस परसेंट लाभ होता है, तो विक्रय मूल्य ज्ञात करें। तो पहले दोस्तों देखिए नोट्स, पहले देखिए नोट, यानी ये सीपी, एक सीपी पे कैलकुलेट करता है, एक एसपी पे कैलकुलेट करता है। मान लिया कोई आर्टिकल सौ रुपये का है दोस्तों, सौ रुपये का है और उसने एक सौ बीस रुपये में बेच दिया, यानी ये सीपी था और ये एसपी है, बीस रुपये, एक सौ बीस रुपये में बेच दिया, तो यानी कितने बीस, बीस रुपये का प्रॉफिट हुआ। तो प्रॉफिट प्रतिशत निकाल लेते हैं, अगर प्रॉफिट परसेंट निकालते हैं तो ये निकल के आएगा दोस्तों, यानी P बराबर P अपान होता है CP, CP, CP पे कैलकुलेट कर रहा है इंटू हंड्रेड, तो ये बीस रुपये का लाभ हुआ किस पे, सौ पे इंटू सौ, तो कितना प्रॉफिट आ गया दोस्तों, इसका प्रॉफिट आ गया बीस, यानी बीस प्रतिशत आ गया, इसका प्रॉफिट आ गया बीस प्रतिशत। अब बात करते हैं दूसरे की, ये दूसरा क्या करता है दोस्तों, सीपी पे कैलकुलेट करता है, यानी कोई आर्टिकल सौ रुपये का था, यानी कॉस्ट प्राइस सौ रुपये थी और यानी सेलिंग प्राइस एक सौ बीस रुपये, सेलिंग प्राइस एक सौ बीस रुपये, यानी इसको भी प्रॉफिट कितना हुआ बीस। लेकिन ये करता क्या है दोस्तों, इस पे इसका बेस क्या हो जाता है एक सौ बीस, बेस चेंज होने पर क्या होंगी, परसेंटेज वैल्यू डिफरेंट होंगी। तो दोस्तों ये बेस इसका एक सौ बीस होता है, तो इसका प्रॉफिट निकाल लेते हैं, यानी प्रॉफिट पी बराबर पी बराबर पी परसेंट बराबर पी परसेंट बराबर P upon C P, S P पे कैलकुलेट करेगा, ये एस पी पे कैलकुलेट करेगा इंटू सौ इंटू सौ। तो इसको देखते हैं क्या होता है दोस्तों, यानी बीस रुपये का इसको भी प्रॉफिट हुआ और एस पी इसका है एक सौ बीस और इंटू सौ करेंगे, जीरो जीरो ख़त्म, और दस और छः, यानी सौ, सौ बटे छः, सौ बटे छः। तो इसको डिवाइड करेंगे दोस्तों तो ये बन जाएगा, ये बन जाएगा सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत। यानी कहने का मतलब है दोस्तों कि यानी ये सीपी पे कैलकुलेट करता है तो इसका प्रॉफिट दिखता है बीस प्रतिशत, और ये एसपी पे कैलकुलेट करता है तो इसका प्रॉफिट कितना दिखता है सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत। यानी एसपी पे कैलकुलेट करने पर यानी बेस चेंज हो जाते हैं, इसका बेस दोस्तों सौ था, इसका बेस एक सौ बीस था, बेस चेंज हुआ तो परसेंटेज वैल्यू भी यानी प्रॉफिट भी उनका चेंज हुआ। तो कहने का मतलब यहाँ से ये दोस्तों निकल के आता है कि निकल के आता है कि यानी सीपी पर यानी एसपी पर एसपी पर प्रॉफिट कम दिखता है, प्रॉफिट कम दिखता है। क्या होता है दोस्तों, प्रॉफिट कम दिखता है। अब सेकंड कंडीशन की बात करते हैं। सेकंड कंडीशन क्या है, सेकंड कंडीशन ये है दोस्तों, यानी ये सीपी पे कैलकुलेट करेगा, ये एसपी पे कैलकुलेट करेगा। ये कोई आर्टिकल यानी कॉस्ट प्राइस उसकी सौ रुपये है, सौ रुपये है और एसपी उसका दोस्तों अस्सी रुपये है, यानी इसको बीस रुपये का क्या हुआ, लॉस हुआ। तो लॉस प्रतिशत निकाल लेते हैं। लॉस प्रतिशत निकाला दोस्तों तो यानी एल अपान सी पी, ये सी पी पे कैलकुलेट करता है, इंटू हंड्रेड इंटू हंड्रेड। तो इसका देखते हैं क्या होता है दोस्तों, यानी एल एल प्रतिशत बराबर यानी लॉस प्रतिशत बराबर यानी बीस रुपये का लॉस होता है, सीपी कितना है सौ रुपये, सौ रुपये पे कैलकुलेट कर रहा है, यानी यानी कहने का मतलब कॉस्ट प्राइस पे यानी सीपी पे कैलकुलेट कर रहा है यानी क्रय मूल्य पर, तो बीस पंचे सौ यानी पाँच से काट देते हैं, यानी ये बीस, इसका यानी लॉस कितना आ गया दोस्तों, लॉस आ गया बीस प्रतिशत, लॉस कितना आया बीस प्रतिशत। अब बात करते हैं सेकंड वाले की, ये किस पे कैलकुलेट करेगा दोस्तों, ये कैलकुलेट करेगा एसपी पे यानी सेलिंग प्राइस पे, सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य पे कैलकुलेट करता है। तो मान लिया कोई आर्टिकल, आर्टिकल की कॉस्ट प्राइस है, कॉस्ट प्राइस है सौ रुपये, और सेलिंग प्राइस है, सेलिंग प्राइस है दोस्तों अस्सी रुपये, इसको भी यानी बीस रुपये का लॉस हुआ, इसको भी क्या हुआ, लॉस बराबर हुआ बीस, बीस रुपये का। तो अब लॉस प्रतिशत इसको निकाल लेते हैं, लेकिन इसका बेस अब चेंज हो गया, ये कैलकुलेट किस पे करेगा, एसपी पे कैलकुलेट करेगा दोस्तों। तो यानी L into C S P, S P into hundred, अब ये एस पी पे कैलकुलेट कर रहा है, बेस चेंज होने पर वैल्यू चेंज होंगी दोस्तों। तो अब एल बीस, लॉस कितना है बीस रुपये का, और एस पी है अस्सी रुपये, एस पी है अस्सी रुपये इंटू सौ, बीस चौक सौ, चार से काट देंगे यानी पच्चीस प्रतिशत। अब दोस्तों इसका लॉस कितना दिख रहा है, यानी पच्चीस परसेंट, कितना दिख रहा है पच्चीस प्रतिशत। यानी कहने का यहाँ से एक निष्कर्ष निकलता है, जब हम, जब हम, जब हम कैलकुलेट किया था यानी प्रॉफिट की बात की, जब हमने दोस्तों प्रॉफिट की बात की तो प्रॉफिट, प्रॉफिट इस पर कम दिख रहा था, प्रॉफिट इस पर कम दिख रहा था यानी सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। और जो सीपी यानी क्रय मूल्य पे कैलकुलेट कर रहा था उसका प्रॉफिट कितना था दोस्तों, यानी उसका प्रॉफिट था बीस रुपये, उसका प्रॉफिट कितना था यानी बीस परसेंट। और जिसका एसपी पे कैलकुलेट कर रहा था इसका प्रॉफिट था सोलह सही दो बटे तीन परसेंट, यानी प्रॉफिट कम दिख रहा था। और इसके तुलना में अब बात करें यानी लॉस की, लॉस दोस्तों यानी लॉस की बात करें तो सीपी पे लॉस कम दिखता है, सीपी पे लॉस कम दिखता है और एसपी पे लॉ लॉस ज़्यादा दिखता है, एसपी पे लॉस ज़्यादा दिखता है। तो ये बात याद रखना दोस्तों कि अगर प्रॉफिट की बात करेंगे, जब अगर यानी एसपी यानी विक्रय मूल्य पे कैलकुलेट करेंगे तो वहाँ पर प्रॉफिट कम दिखेगा, प्रॉफिट क्या होगा दोस्तों कम दिखेगा, लॉस ज़्यादा दिखेगा, लॉस ज़्यादा दिखेगा, प्रॉफिट कम दिखेगा, लॉस ज़्यादा दिखेगा। और दोस्तों विक्रय मूल्य यानी जब एसपी पे कैलकुलेट करेगा। आप चलते हैं क्वेश्चन पे, आप कहाँ चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या कह रहा है, अब क्वेश्चन कह रहा है कि एक व्यापारी क्रय मूल्य पर तथा दूसरा विक्रय मूल्य पर कैलकुलेट करता है और दोनों के, दोनों के यानी लाभ का अंतर पचासी रुपये है और दोनों का लाभ कितना है बीस प्रतिशत। तो लाभ दोस्तों बीस प्रतिशत यानी जो सीपी पे कैलकुलेट करेगा तो उसका लाभ तो बीस प्रतिशत होगा, जो दोस्तों एसपी पे कैलकुलेट करेगा तो उसका लॉस लाभ कैसा यानी उसको भी क्या हो रहा है यानी बीस प्रतिशत हो रहा है। लेकिन एक्चुअल में सीपी पे एसपी पे सॉरी एसपी पे लॉस क्या होता है एसपी पे ए, प्रॉफिट प्रॉफिट कम दिखता है, एसपी पे प्रॉफिट कम दिखता है, तो यानी इसकी फ्रैक्शन वैल्यू दोस्तों बन जाएगी यानी एक बटे पाँच, एक बटे पाँच बन जाएगी। एक बटे पाँच ये कम वाली वैल्यू है ना, ये कम वाली वैल्यू है, x upon x plus y वाली वैल्यू है, इसकी ज़्यादा ज़्यादा यानी कम दिखता है ना लॉस, यानी प्रॉफिट ज़्यादा कम दिखता है और लॉस सीपी पे ज़्यादा, एसपी पे ज़्यादा दिखता है, तो इसकी बढ़ने वाली वैल्यू यक्स अपान वाई हो जाएगी। यक्स अपान वाई का मतलब कहने का मतलब वन इससे घट जाएगा तो एक बटे चार, एक बटे चार यानी कितना हो जाएगा दोस्तों, एक बटे चार का, का प्रतिशत कितना होता है, यानी पच्चीस प्रतिशत। कितना होता है, पच्चीस प्रतिशत, यानी पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत। और एक को हो रहा है बीस परसेंट प्रॉफिट, एक को हो रहा है पच्चीस प्रतिशत, तो पच्चीस प्रतिशत प्रॉफिट हो रहा है, तो इनके इनका डिफरेंट कितना है दोस्तों, इनका डिफरेंट कितना है, इनका डिफरेंट कितना है, इनका डिफरेंट है दोस्तों पाँच प्रतिशत का। कितना है, पाँच प्रतिशत का, इनका डिफरेंट है पाँच प्रतिशत का। तो पाँच प्रतिशत का डिफरेंट इसमें रुपए में कितना है, एट्टी फाइव रुपए में दोस्तों कितना है, पाँच प्रतिशत की वैल्यू दी है एट्टी फाइव रुपये, पाँच प्रतिशत की वैल्यू दी है एट्टी फाइव रुपये। तो दोस्तों हमको चाहिए हंड्रेड परसेंट की, यानी तो इसमें ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसमें भी क्या करेंगे, ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये सौ परसेंट बन गया और ये बन जाएगा जीरो, पाँच दूनी दस का जीरो, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह यानी एक सत्रह, आठ दूनी सोलह एक सत्रह, यानी सत्रह, सत्रह सौ रुपये। कितना बन जाएगा दोस्तों, सत्रह सौ रुपये। Answer number A, answer number A. अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बनाएं दोस्तों, वीडियो को पॉज करें। अगला क्वेश्चन है, ये कह रहा है जेम्स अपना लाभ प्रतिशत विक्रय मूल्य यानी एसपी पर और रेक्स क्रय मूल्य यानी सीपी पर निकालता है, तो उन्होंने देखा कि लाभ का अंतर एक सौ रुपये है। यदि दोनों का विक्रय मूल्य समान हो, विक्रय मूल्य समान हो, दोनों 25% लाभ प्राप्त करते हैं तो विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो जो दोस्तों अभी आपने पढ़ा है कि एसपी, एसपी पर प्रॉफिट कम दिखता है, एसपी पर प्रॉफिट कम दिखता है, सीपी पर, सीपी पर यानी 25% हो गया, 25% हो गया, तो इसका 25, 25 है, और 25% है किस पे, 25% है एसपी पे यानी विक्रय मूल्य पे। अब दोस्तों ये एक्चुअल में फ्रैक्शन वैल्यू होगी एक बटे एक बटे चार, ये घटने वाली वैल्यू, इसकी बढ़ने वाली वैल्यू होगी एक बटे तीन। एक बटे तीन की फ्रैक्शन वैल्यू बनती है, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू बनती है यानी तैंतीस पॉइंट तैंतीस प्रतिशत, तैंतीस पॉइंट तैंतीस प्रतिशत। तो अब दोस्तों बात करते हैं यानी इनका डिफरेंट, यानी पच्चीस प्रतिशत और तैंतीस पॉइंट तैंतीस प्रतिशत में डिफरेंट है एट पॉइंट थ्री थ्री प्रतिशत, एट पॉइंट थ्री थ्री प्रतिशत। तो एट पॉइंट थ्री थ्री प्रतिशत एक्चुअल में हमको रुपए में कित, कितना अंतर है, रुपए में अंतर है दोस्तों सौ रुपए का। कितने का है, सौ रुपए का, सौ रुपए का। अब eight point eight point three, eight point three three percent की यानी एक्चुअल में सौ रुपये गिवन है, तो इसका बन जाएगा एक बटे बारह, एक बटे बारह। ये दोस्तों इस सवाल को पुनः देखिए, इसमें ये हुआ है, कह रहा है कि विक्रय मूल्य निकालना है, विक्रय मूल्य निकालना है दोस्तों। हमने कैलकुलेट कर दिया किस पे, कैलकुलेट कर दिया है हमने सीपी पे, तो इसका विक्रय मूल्य निकालना है। तो दोस्तों यानी 25% का, यानी एसपी और सीपी, एसपी और सीपी, तो दोस्तों एसपी और सीपी, तो एसपी पे कह रहा है 25% का प्रॉफिट हुआ है, 25%, इस पे भी 25% का प्रॉफिट हुआ है, लेकिन ये सीपी पे दोस्तों क्या होता है, प्रॉफिट ज़्यादा दिखता है, प्रॉफिट ज़्यादा दिखता है, तो ये ज़्यादा वाली फ्रैक्शन है, तो एक बटे चार, एक बटे चार इसकी फ्रैक्शन वैल्यू यानी बढ़ने वाली घटने वाली हो जाएगी दोस्तों एक बटे पाँच, एक बटे पाँच हो जाएगी, तो एक बटे पाँच की प्रतिशत होता है बीस प्रतिशत। तो इसको सीपी को एसपी पे ले जाएंगे तो इसका एक्चुअल में क्या होगा, बीस प्रतिशत होगा, बीस प्रतिशत प्रॉफिट होगा। तो बीस, पच्चीस और बीस का डिफरेंट कितना है, पाँच प्रतिशत, पाँच प्रतिशत का अंतर है। पाँच प्रतिशत बराबर है दोस्तों सौ, सौ रुपये के, सौ रुपये के हमको चाहिए सौ परसेंट की वैल्यू, तो बीस और इधर भी बीस से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो इधर से भी बीस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या बन जाएगा दोस्तों, ये बन जाएगा सौ, सौ प्रतिशत, और ये इधर बन गया यानी दो हज़ार, कितना हो गया दो हज़ार। तो हमारा आंसर दोस्तों इसमें होगा दो हज़ार, तो इसका आंसर हो गया दोस्तों दो हज़ार, answer number, answer number A. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, बनाइए दोस्तों। कह रहा है कि एक व्यक्ति एक व्यक्ति एक चादर चार सौ पचास रुपये में खरीद कर उसे दस परसेंट लाभ पर जो कि विक्रय मूल्य पर गिना जाता है, जो कि विक्रय मूल्य पर गिना जाता है, बेच देता है, तो चादर का विक्रय मूल्य बताएं। तो चादर का विक्रय मूल्य बताएं। तो दोस्तों विक्रय मूल्य पर गिना जाता है, तो विक्रय मूल्य पर प्रॉफिट कैसा दिखता है, कम दिखता है दोस्तों। तो यानी कम वाली वैल्यू कितनी है, एक बटे दस, तो ज़्यादा वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक बटे नौ, एक घट जाएगा, तो एक बटे नौ, एक बटे नौ किस किसका होगा, चार सौ पचास रुपये का, यानी एक बटे नौ इंटू चार सौ पचास, नौ पना पैंतालीस, यानी पाँच रुपये, पचास रुपये, पचास रुपये दोस्तों चार सौ पचास में ऐड कर दीजिए, कितना हो जाएगा एक्चुअल में, पाँच सौ रुपये, मूल्य कितना हो जाएगा, पाँच सौ रुपये। तो answer number D. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन बनाइए दोस्तों, वीडियो को पॉज करें, आंसर करें। कह रहा है कि विक्रय मूल्य पर पच्चीस परसेंट हानि क्रय मूल्य पर कितना प्रतिशत होगी, यानी विक्रय मूल्य पर, विक्रय मूल्य पर हानि ज़्यादा दिखती है, हानि ज़्यादा दिखती है, और क्रय मूल्य पर हानि कम दिखेगी, हानि कम दिखेगी। तो ये ज़्यादा दिखने वाली वैल्यू है, यानी एक बटे चार, तो कम वाली क्या हो जाएगी, एक बटे पाँच, एक बटे पाँच की फ्रैक्शन होती है बीस प्रतिशत, तो आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों बी। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन बनाइए दोस्तों, चुटकियों में आंसर होंगे ये दोस्तों, आपके एग्जाम में बहुत महत्व करेगा जब आप फ्रैक्शन वैल्यू याद कर लेंगे और ये कॉन्सेप्ट याद रखेंगे, यानी ये यक्स अपान वाई यानी ये बढ़ने वाली वैल्यू और ये हो जाएगी यानी x upon x plus y यानी घटने वाली वैल्यू। अगला करते हैं दोस्तों, यदि विक्रय मूल्य पर दस परसेंट हानि होती है, विक्रय मूल्य पर दस परसेंट हानि होती है तो क्रय मूल्य पर हानि कितने प्रतिशत होगी। तो हमने बोला है कि विक्रय मूल्य पर हानि ज़्यादा दिखती है और क्रय मूल्य पर हानि कम दिखेगी, क्रय मूल्य पर हानि कम दिखेगी, तो ये ज़्यादा यानी एक बटे दस हानि ज़्यादा दिखेगी। तो ये है x upon x plus y और ये यक्स अपान वाई, ये तो एक घट जाएगा एक बटे नौ, एक बटे नौ की फ्रैक्शन बन, वैल्यू बनती है नौ सही एक बटे ग्यारह, नौ सही एक बटे ग्यारह, answer number B, answer number B. Next करें दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन बनाइए। अगला क्वेश्चन है विक्रय मूल्य पर, विक्रय मूल्य पर आठ सही एक बटे तीन परसेंट हानि क्रय मूल्य पर कितना प्रतिशत होगी। तो दोस्तों ये ज़्यादा वाली वैल्यू है, कौन सी वैल्यू है, यानी सॉरी यानी विक्रय मूल्य पर लॉस कैसा दिखता है, ज़्यादा वाली मूल्य है यानी ज़्यादा दिखेगा, कितना दिखेगा, ज़्यादा दिखेगा, तो यानी ये कितना हो जाएगा दोस्तों, ज़्यादा दिखेगा लॉस ज़्यादा दिखता है तो लॉस ज़्यादा दिखेगा तो ये हो जाएगा यानी एक बटे बारह, एक बटे बारह, आठ सही एक बटे तीन की फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे बारह, तो यानी ज़्यादा दिखती है तो कम दिखेगी। क्या दिखेगी दोस्तों, यानी कम दिखनी चाहिए, यानी ज़्यादा वाली वैल्यू है, कम वाली हो जाएगी एक बटे थर्टीन, तो एक बटे थर्टीन हो, होगा सौ, एक बटे थर्टीन इंटू सौ करेंगे तो कितना आ जाएगा, तेरह सत्ते इक्यानवे और नौ बटे तेरह प्रतिशत, आंसर नंबर सी। पिछला देखें दोस्तों, इसमें यानी ये बढ़ने वाली वैल्यू है, बढ़ने वाली वैल्यू है और ये घटने वाली वैल्यू हो जाएगी दोस्तों एक बटे ग्यारह, एक बटे ग्यारह, तो इसका आंसर ये नहीं होगा, इसका आंसर होगा एक बटे ग्यारह का ग्यारह सही एक, यानी ग्यारह से एक बटे नौ, यानी ये बढ़ने वाली वैल्यू है और ये इधर घटने वाली वैल्यू हो जाएगी। तो इन दस परसेंट का लाभ हो रहा है तो ये ज़्यादा दिखता है, ओ सीट सही है, सही है दोस्तों, सही है, आंसर सही है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बनाइए। कह रहा है विक्रय मूल्य पर बीस परसेंट हानि, यानी विक्रय मूल्य पर बीस परसेंट की हानि होती है तो क्रय मूल्य पर कितने परसेंट की हानि होगी? क्रय मूल्य पर, यानी विक्रय मूल्य पर लॉस ज़्यादा दिखता है तो यानी ज़्यादा वाली वैल्यू है एक, एक बटे इसकी बीस परसेंट की फ्रैक्शन बनेगी एक बटे चार, यानी ज़्यादा वाली वैल्यू कम होगी एक बटे पाँच, यानी कितना दिखेगा एक बटे सॉरी एक बटे पाँच, बीस परसेंट की एक बटे पाँच होती तो ये इधर हो जाएगा एक बटे छः, एक बटे छः की फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत, सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत, आंसर नंबर सी। नेक्स्ट करें, नेक्स्ट क्वेश्चन बनाएं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है किसी, किसी वस्तु के क्रय मूल्य के आधार पर ज्ञात की गई हानि चालीस प्रतिशत है, हानि चालीस प्रतिशत है तो विक्रय मूल्य के आधार पर हानि प्रतिशत क्या करें? करा किसी वस्तु के क्रय मूल्य के आधार पर हानि चालीस प्रतिशत है तो यानी चालीस प्रतिशत है, यानी सीपी, सीपी पर लॉस कम दिखता है, लॉस कम दिखता है, यानी चालीस प्रतिशत की फ्रैक्शन वैल्यू बनती है दोस्तों दो बटे पाँच, दो बटे पाँच, यानी ये क्या है दो बटे पाँच है, यानी ये कम है, कम वाली वैल्यू है दो बटे पाँच, और विक्रय मूल्य पर ज़्यादा लॉस दिखेगा तो हमको कह रहा है विक्रय मूल्य पर बताएं, तो विक्रय मूल्य पर होगा दो बटे तीन, दो बटे तीन, दो बटे तीन फ्रैक्शन वैल्यू होती है दोस्तों, यानी छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत, छाछठ सही दो बटे तीन प्रतिशत, answer number B. Next question बनाइए, नेक्स्ट क्वेश्चन बनाइए दोस्तों, सेकेंडों में सवाल होंगे, इस कॉन्सेप्ट को अगर आपने रट लिया तो सेकेंडों में सवाल होंगे। किसी वस्तु के क्रय मूल्य के आधार पर ज्ञात की गई, क्रय मूल्य के आधार पर ज्ञात की गई हानि यानी बीस परसेंट है, यानी क्रय मूल्य यानी सीपी पर हानि कम दिखती है और विक्रय मूल्य पे बताना है, तो कम वाली वैल्यू दोस्तों कितनी है, बीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू बनेगी एक बटे पाँच, तो ज़्यादा यानी वाली होगी एक बटे चार, एक बटे चार यानी पच्चीस प्रतिशत, कितनी दिखेगी पच्चीस परसेंट। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन बनाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज करें, नेक्स्ट क्वेश्चन बनाएं। किसी वस्तु के क्रय मूल्य के आधार पर ज्ञात की गई हानि, ज्ञात की गई हानि यानी किसके क्रय मूल्य यानी सीपी पर कैलकुलेट किया गया तो लॉस कितना आया बीस परसेंट, तो विक्रय मूल्य पर लॉस कितना होगा। तो क्रय मूल्य पर हानि कम दिखती है तो कम, कम वाली वैल्यू है एक बटे बीस परसेंट की एक बटे पाँच फ्रैक्शन बनेगी, एक बटे पाँच, तो ज़्यादा वाली बनेगी एक बटे चार, तो एक बटे चार यानी पच्चीस प्रतिशत। कितनी देखेगी दोस्तों, एक बटे चार की फ्रैक्शन वैल्यू होती है पच्चीस परसेंट। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बनाएं। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु के, किसी वस्तु के क्रय मूल्य के आधार पर ज्ञात की गई हानि, क्रय मूल्य यानी सीपी पर कैलकुलेट की गई तो लॉस कितना है पच्चीस परसेंट, तो विक्रय मूल्य पर कितना होगा, तो विक्रय मूल्य पर ज़्यादा दिखेगा, ये कम वैल्यू है, एक पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे चार, तो ज़्यादा की बनेगी एक बटे तीन, एक बटे तीन होता है तैंतीस एक बटे तीन परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन बनाएं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, किसी कह रहा किसी वस्तु के क्रय मूल्य के आधार पर दी गई हानि, क्रय मूल्य के आधार पर दी गई हानि कितनी है पच्चीस प्रतिशत है, तो विक्रय मूल्य के आधार पर हानि कितनी होगी, यानी विक्रय मूल्य के आधार पर, तो क्रय मूल्य पे, क्रय मूल्य पे दोस्तों लॉस कम दिखता है, विक्रय मूल्य पर लॉस ज़्यादा दिखता है, तो ये कम वाली वैल्यू है एक बटे चार, तो ज़्यादा वाली बन जाएगी फ्रैक्शन एक बटे तीन, एक बटे तीन, एक बटे तीन की फ्रैक्शन प्रतिशत वैल्यू होती है तैंतीस एक बटे तीन प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन बनाएं, नेक्स्ट क्वेश्चन बनाएं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि विक्रय मूल्य पर ज्ञात करने से, विक्रय मूल्य पर ज्ञात करने से एक व्यक्ति को पचास परसेंट का लाभ होता है प्रॉफिट, तो उसका वास्तविक लाभ कितना होगा। तो विक्रय मूल्य पर यानी लाभ विक्रय मूल्य पर कम दिखता है, लाभ विक्रय मूल्य पर कम दिखता है, क्रय मूल्य पर लाभ प्रॉफिट ज़्यादा दिखता है, तो ये कम वाली वैल्यू है पचास प्रतिशत एक बटे दो, तो ज़्यादा वाली वैल्यू होगी एक, एक वन अपान वन, तो इसका हंड्रेड प्रतिशत प्रॉफिट कितना होगा हंड्रेड प्रतिशत। अगला क्वेश्चन बनाएं। अगला क्वेश्चन है, एक वस्तु को बेचने पर विक्रय मूल्य पर पच्चीस परसेंट लाभ होता है, यानी विक्रय मूल्य पर बेचने पर पच्चीस प्रतिशत का लाभ होता है, तो उसका क्रय मूल्य पर कैलकुलेट करें, क्रय मूल्य पर यानी क्रय मूल्य पर प्रॉफिट, प्रॉफिट क्या होता है, प्रॉफिट ज़्यादा दिखता है, विक्रय मूल्य पर प्रॉफिट कम दिखता है, तो कम वाली वैल्यू है एक बटे एक बटे एक बटे चार, तो ज़्यादा वाली वैल्यू होगी दोस्तों एक बटे तीन, एक बटे तीन, तो इसका एक्चुअल लाभ हो जाएगा तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत। अगला क्वेश्चन बनाएं। अगला क्वेश्चन है, विक्रय मूल्य पर ज्ञात करने से एक व्यक्ति को 20% का लाभ होता है। किस पे कैलकुलेट करता है? विक्रय मूल्य पर 20% का लाभ होता है तो उसका वास्तविक लाभ क्या होगा? यानी विक्रय मूल्य पर, विक्रय मूल्य पर प्रॉफिट कैसा दिखता है? कम दिखता है। विक्रय मूल्य पर प्रॉफिट कम दिखता है, तो यानी एक बटे बीस परसेंट की फ्रैक्शन बनेगी एक बटे पाँच, तो एक्चुअल में एक बटे चार, एक बटे चार होता है दोस्तों पच्चीस प्रतिशत, तो एक्चुअल में लाभ उसका है पच्चीस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन बनाएं। अगला क्वेश्चन है, ये कह रहा है कि विक्रय मूल्य पर ज्ञात करने से एक व्यक्ति को दस परसेंट का लाभ होता तो वास्तविक लाभ कितना होगा? यानी विक्रय मूल्य पर लाभ कम दिखता है, क्रय मूल्य पर लाभ ज़्यादा दिखता है, तो कम वाली वैल्यू एक बटे दस तो ये हो जाएगी, ज़्यादा वाली एक बटे नौ, एक बटे नौ की फ्रैक्शन वैल्यू होती है ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत। अगला क्वेश्चन बनाएं। अगला क्वेश्चन बनाएं दोस्तों, कह रहा है कि एक वस्तु को बेचने पर विक्रय मूल्य पर पच्चीस परसेंट लाभ होता है, विक्रय मूल्य पर पच्चीस प्रतिशत का लाभ होता है तो उसका लाभ क्रय मूल्य पर कितना होगा? तो विक्रय मूल्य पर प्रॉफिट कम दिखता है तो एक बटे चार, पच्चीस परसेंट के एक बटे चार, तो दोस्तों सीपी यानी एक बटे तीन बनेगी, यानी तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बनाएं। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है विक्रय मूल्य पर ज्ञात करने से एक व्यक्ति को बीस परसेंट का लाभ होता है विक्रय मूल्य पर, तो वास्तविक लाभ कितना होगा? तो वास्तविक लाभ कितना होगा दोस्तों, कम दिखता है विक्रय मूल्य पर प्रॉफिट, तो एक बीस परसेंट की फ्रैक्शन बनेगी एक बटे पाँच, तो ज़्यादा वाली एक बटे चार, एक बटे चार की फ्रैक्शन वाली होती है पच्चीस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। वीडियो पसंद आया तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों को शेयर करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए। और ये आपके आने वाले exams, SSC, railway, group D इत्यादि एग्जाम्स के लिए ये कॉन्सेप्ट ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट है दोस्तों। इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, ताकि इसी प्रकार से मैं और वीडियो बना सकूं और आपके एग्जाम्स के लिए कुछ योगदान दे सकूं। आप मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।